Hello everyone, you are welcome to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम Wordsworth की एक पोएम को डिस्कस करेंगे जो कि है The tables turned. इस पोएम को Wordsworth ने 1798 में कंपोज किया था और इसे पब्लिश किया था लिरिकल बैलेड्स में। Lyrical ballads basically two two writers के पोएम्स का कलेक्शन है, जिसमें एक तो William Wordsworth हैं और सेकंड सैमुअल टेलर कॉलरिज। ये प्रेजेंट पोएम है, इसमें टोटल एट स्टेंजा हैं और हर एक स्टेंजा में फोर लाइंस हैं। That means कि इस पोएम में टोटल थर्टी टू लाइंस हैं। इस पोएम में पोएट अपने फ्रेंड से कहता है कि उठो और इन किताबों का पढ़ना छोड़ दो, आप नेचर के संस नेचर की दुनिया में आइए और वहाँ आपको वो सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी जो आपको बुक से नहीं मिल सकती। वो ये भी कहता है कि नेचर में ज़्यादा विजडम है बुक्स की कंपैरिजन में। तो ये रहा हमारा इस पोएम का कुछ इंट्रोडक्शन। अब हम स्टार्ट करते हैं इस पोएम को। Up up my friends and quit your books, उठो मेरे दोस्त और इन किताबों को छोड़ो, यानी पढ़ना लिखना बंद करो। Or surely you will grow double, नहीं तो निश्चित तौर से तुम मोटे हो जाओगे। Up up my friends and clear your looks, उठो मेरे दोस्त और अपने नज़रिए को साफ करो। Why all this toil and trouble, इतनी मेहनत क्यों करते हो और इतनी परेशानी क्यों उठाते हो। अगला स्टेंजा है the sun above the mountains head a freshening lustre mellow, through all the long green fields has spread his first sweet evening yellow. The sun above the mountains head, poet कहता है कि सूरज पर्वत की चोटी पर है, यानी ये कहना चाहते हैं कि शाम का समय है। और फ्रेशनिंग लस्टर मेलो, और एक और सूरज जो है वो एक सुहाने अंदाज में चमक रहा है। लस्टर माने चमक, मेलो माने सुहाना। Through all the long green fields has spread, और उसकी रोशनी ये जो पूरी हरियाली दिख रही है, ये जो फील्ड है, इसमें फैली हुई है। His first sweet evening yellow, और ये शाम का समय है इसलिए उसकी रोशनी पीली है। Books 'tis a dull and endless strife, poet कहता है कि जो किताबें होती हैं ये बहुत ही नीरस होती हैं, मोनोटोनस होती हैं, और इनका जो संघर्ष होता है वो ना ख़त्म करने ना ख़त्म होने वाला संघर्ष होता है, एंडलेस स्ट्राइफ। कम आओ मेरे दोस्त, here the woodlands linnet, linnet एक प्रकार का परिंदा होता है, पक्षी होता है। कहता आओ और इस वुडलैंड में रहने वाले लिनेट के म्यूजिक को सुनो। हाउ स्वीट हिज म्यूजिक, उसकी संगीत या उसकी म्यूजिक कितनी स्वीट है, कितनी सुहानी है। ऑन माय लाइफ, जो कि हमारे जीवन पर है, ज़िंदगी पर है। There are more of wisdom in it, इसमें और ज़्यादा विजडम है या और ज़्यादा कुछ सीखने को मिलेगा। नेक्स्ट स्टेंजा है and hark how blithe the throstle sings, he too is no mean preacher, come forth into the light of things, let nature be your teacher. Poet कहता है कि हार्क, हार्क मीन्स होता है सुनो। How blithe the throstle sings, throstle भी एक पक्षी है। कहता है कि सुनो कितना खुश होकर के ये परिंदा गा रहा है। ब्लाइथ माने खुश होता है। He too is no mean preacher, वो भी कोई उपदेशक नहीं है, प्रीचर नहीं है। कम फोर्थ आओ, in the light of things, चीज़ों की रोशनी में यानी कि वस्तुओं की संपर्क में आओ। Let nature be your teacher, और नेचर को अपना टीचर बनाओ। अगला स्टेंजा है she has a world of ready wealth और mind and hearts to bless, spontaneous wisdom breathed by the health, truth breathed by cheerfulness. Poet कहता है कि शी, शी यानी कि nature, she has a world of ready wealth, उसके पास संपत्ति का यानी कि तैयार संपत्ति का एक संसार है। और minds and hearts to blame to bless, जिससे हमारा दिमाग और दिल दोनों धन्य हो जाएगा, ब्लेस हो जाएगा। Spontaneous wisdom breathed by health, truth breathed by cheerfulness. और जो स्पॉन्टेनियस माने स्वाभाविक है या नेचुरल, ये नेचुरल जो विजडम होता है ये स्वस्थ और खुश रहने से आता है। One impulse from a vernal wood may teach you more of man, of moral evil and of good than all the sages can. Poet कहता है कि one impulse from a vernal wood, nature का एक एलिमेंट, एक तत्व may teach you more of a man, आपको एक आदमी से ज़्यादा सिखा सकता है, ऑफ मॉरल इविल्स, आपको बुराइयों के बारे में सिखा सकता है, एंड ऑफ गुड्स, और अच्छाइयों के बारे में बता सकता है। देन ऑल सेजेस कैन, और वो इतना सारी चीज़ें बता सकता है जितना कि साधु संत भी नहीं बता सकते। अगली स्टेंजा में पोएट कहता है the sweet is the lore which nature brings. यहाँ लोर की मीनिंग होती है विद्या। कहती ये जो विद्या है बहुत ही सुहानी है, बहुत ही अच्छी है, जो नेचर के साथ है या नेचर अपने साथ लाती है।
आवर मेडलिंग इंटेलेक्ट लेनी की आवर मेडलिंग इंटेलेक्ट, लेकिन पोएट कहता है कि हमारी जो छेड़छाड़ करने की प्रवृत्ति होती है, misshapes the beauteous form of things, ये चीज़ों के खूबसूरत रूप को बेकार कर देती है, बेआकार कर देती है। वी मर्डर, और हम मर्डर कर देते हैं, यानी कि हम जान से मार देते हैं, टू डाइसेक्ट, उनको विभाजित करके यानी एक्सपेरिमेंट करके उन चीज़ों को हम बर्बाद कर देते हैं। Enough of science and of art, poet कहता है कि बहुत हुआ ये साइंस और ये आर्ट का ज्ञान। Close up those barren leaves, अब इन बंजर पत्तियों को बंद करो। बैरन लीव्स से कहना चाहता है कि इन किताबों को बंद करो। पोएट बैरन लीव्स बुक्स को कहता है, मेटाफर का प्रयोग कर रहा है कि इन किताबों के पेजों को बंद करो। कम फोर्थ, आगे आओ, and bring with you a heart, अपने साथ एक दिल लाओ। दैट वॉचेज, जो देखे, एंड रिसीव्स, और प्राप्त करे। क्या प्राप्त करे देखे, जो कुछ इस संसार में यानी कि नेचर की तरफ से जो चीज़ें को देखे। तो ये रही हमारी आज की पोएम। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care, have a good time.